Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा we are dealing with 10 AM daily series, तो आज उसका LECTURE NUMBER 12 है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं अपने 10 क्वेश्चन सीरीज। और जो भी पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता दूँ, uh, इस वीडियो का आपको अगर, uh, पीडीएफ चाहिए होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर इस वीडियोस के पीडीएफ भी ले सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का LECTURE NUMBER 12 और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Uh, which of the following countries is not larger than India in terms of geographical area? तो आपको अगर आइडिया होगा कि India is the seventh largest country in terms of geographical area. So आपको बताना है कि india से लार्जेस्ट कौन सी कंट्री नहीं है। ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा या इंडोनेशिया। तो I think you have mark the correct answer. इसका करेक्ट आंसर है that is D, Indonesia. Okay, so India से बाकी जो ऊपर लिखी हुई है दे आर लार्जेस्ट। आपको मैंने बता दिया कि India is the seventh largest country. Comment box में आपको फर्स्ट टू सेवन, uh, कंट्रीज बताना है according to their geographical area. First is Russia, मैंने आपको बता दिया, एंड सेवेंथ इज india. तो आपको वन टू सेवेंथ अरेंज करना है in the comment box. Okay, तो इसका आंसर है दैट इज डी, इंडोनेशिया। और मुझे इंडोनेशिया की कैपिटल भी कमेंट बॉक्स पे आप बताइए कि इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। ये एक important प्रोजेक्ट है। Okay, Tulbul project, okay, is associated with which of the following rivers? So Tulbul project किस रिवर से रिलेटेड है? ऑप्शंस आपके सामने इंदस, रवि रिवर, झेलम या व्यास, दैट इज बीस। ठीक है, तो व्यास रिवर, इन चारों में से इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। तुलबुल प्रोजेक्ट important प्रोजेक्ट है, important hydro electricity hydro electricity project है, तो इसका आंसर जो है that is C, Jhelum. So remember Tulbul project is related to Jhelum river. Okay, तो I think you have known this answer, this is easy question. Okay, next question है, एक important हॉट स्प्रिंग है, ये ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है pcs में, Manikaran hot spring. I think people listen about this hot spring. Okay, यहाँ पर जाकर बहुत सी डिसीजेस भी क्योर हो जाती हैं। तो आपसे पूछा गया है कि जो हॉट स्प्रिंग मणिकरण है ये किस स्टेट में लोकेटेड है। ऑप्शंस आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर यह है, I think you have mark the correct answer. इसका है answer B, Himachal Pradesh. So it's one of the easy question. I think ऐसे इजी questions भी आते हैं एग्जाम में, तो इसमें घबराना नहीं है। ये I think maximum people know, और people who from Himachal Pradesh absolutely know these questions. Okay, next है एक important हिल पूछी है मैंने आपसे, that is Satmala hills. Okay, but पूछा गया आपसे कि ये हिल कहां पर लोकेटेड है। ऑप्शंस आपके सामने गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या राजस्थान। ओके, इसका करेक्ट आंसर आपको मार्क करना है Satmala hills. I think you able to understand. इसका करेक्ट आंसर है that is C, Maharashtra. Okay, Maharashtra में सतमाला हिल्स है। ओके, इसके बारे में अपन देख लेते हैं। देखिए एक मैप बना रखा मैंने india का, ये है Satmala hills, okay, at Maharashtra. Okay, इसी के नीचे आप देख रहे होंगे बालाघाट रेंज भी आपको दिख रही होंगी। ओके, तो याद रखिए Satmala hills run across the Nashik district in Maharashtra. तो नासिक डिस्ट्रिक्ट को ये रन अवे करता है, दैट इज व्हाट रन अक्रॉस करता है, that is Satmala hills. तो इसका आंसर था सी महाराष्ट्र। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ये थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन है। ओके, मैंने यहाँ पे पूछा कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। ओके, तो जब ऐसे questions आते हैं जहाँ पर आपको आइडिया नहीं हो, बीचेस का आइडिया नहीं हो, तो स्टिल आप अगर कोई प्लेस गए हो तो you able to mark those question. पहला है कि रामकृष्ण मिशन बीच जो है वो आंध्र प्रदेश, Chandipur beach Orissa, I think ये करेक्ट है, बी तो करेक्ट ही होगा, आपको I think पता होगा। गोल्डन बीच तमिलनाडु और मरारी बीच गोवा। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है that is, इसमें पूछा कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट है that is D Marari beach. याद रखिए ये बीच केरल में लोकेटेड है, सो कंफ्यूज नहीं होना आपको। कभी कभी आपको गेस भी करना है तो go with the correct option. तो ये तो बी हो नहीं सकता। If you have listen about golden beach that is enough, इन दोनों में डाउट हो भी सकता है, तो पीपल हैव विजिट गोवा तो they will to mark that answer. Okay, तो याद रखिए इसका आंसर है that is Marari बीच, जो मैंने बताया आपको कहां पर है, केरल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये रिसेंट क्वेश्चन है। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया है, परमिट किया है टू इंट्रोड्यूस विच एनिमल, कौन से एनिमल को अलाउ किया है याद रखिएगा, इंडियन हैबिटेट में फ्रॉम नमीबिया। तो नमीबिया से वो एनिमल को india में अलाउ किया गया है। वो कौन सा एनिमल है? ऑप्शन है अफ्रीकन एलिफेंट, लायन, चीता या राइनोसोर्स। तो इसका करेक्ट आंसर I think आप मार्क कर सकते हैं, इसका correct answer that is African cheetah. This is important question. आपको मुझे कमेंट बॉक्स में जो नमीबिया है, ओके, उस नमीबिया की कैपिटल आपको मुझे बताना है कि नमीबिया की कैपिटल क्या है। ओके, और सेकंड क्वेश्चन ये भी बताना है कि नमीबिया क्या लैंडलॉक कंट्री है, और अगर लैंडलॉक कंट्री नहीं है तो वो किस पार्ट को टच करती है ओशन के। ऑप्शंस है अटलांटिक ओशन और इंडियन ओशन। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए लैंडलॉक्ड है, अगर लैंडलॉक नहीं है तो किस ओशन को टच करती है। ओके, चलिए, तो चीता को रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया है, india में एक्सटिंक्ट हो रहे हैं इंडियन चीता, तो वहां से india में लाए जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, ये भी करंट अफेयर्स रिलेटेड क्वेश्चन है। We think digital, ये कभी डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम लॉन्च किया गया है टेक्नोलॉजिकल कंपनी द्वारा, बहुत important कंपनी है, I think you have listen about that company. Option है गूगल, फेसबुक, एप्पल या अमेजन। तो याद रखिएगा it has been launched by that is B Facebook. तो this is a important question. Okay, तो फेसबुक ने लॉन्च किया है we think digital, digital याद रखिएगा ये लिटरेसी अवेयरनेस कैंपेन है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि नरेंद्र मोदी रिसेंटली विजिट किया उन्होंने इस हुनर हाट में, दिल्ली में उन्होंने विजिट भी किया था। तो हुनर हाट पूछा मैंने आपसे कि इनिशिएटिव किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो I think जो कंफ्यूज हो सकते हैं वो ये दो ऑप्शंस पे कंफ्यूज हो सकते हैं, किसी को अगर आइडिया होगा, that is B and D. B है ministry of minority affairs, D है ministry of skill development and entrepreneurship. Okay, so हुनर से आपको समझ में आ रहा होगा हुनर हाट किससे रिलेटेड होगा। तो जिन्होंने डी लगाया it's wrong answer, it's correct answer is ministry of minority affairs. So recently आपने सुना होगा नरेंद्र मोदी जी ने हुनर हाट जो दिल्ली में था थर्टीन फेब 2020 में, उसमें विजिट भी किया था, that is why it came into news. Okay, और हुनर हाट याद रखिएगा इंदौर में भी सेलिब्रेट किया गया है मध्य प्रदेश में ऑन नाइन्थ फेब। तो Indore and Delhi were the two venues for Hunar Haat. Okay, ये होता क्या है एक्चुअली, याद देखिए अंडर दिस इनिशिएटिव स्टॉल्स लगाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि लिट्टी चोखा की स्टॉल लगाई हुई है यहाँ पर। ओके, तो रिमेंबर स्टॉल्स लगाते हैं वेयर आर्टिस्ट एंड क्राफ्टमैन, याद देखिए जो एक्सपर्ट्स होते हैं अदर अदर कंट्रीज के अदर अदर पार्ट्स से, वो यहाँ पर आकर अपने टैलेंट को शोकेस करते हैं। It is a type of providing employment opportunity. Okay, जो इंडिजीनियस प्रोडक्ट्स हैं उनको प्रमोट करने की बात की जाती है। तो अभी जिस तरह वोकल फॉर लोकल की हम बात करते हैं तो उनमें से Hunar Haat is one of the initiative for vocal for local. Okay, so इसका करेक्ट आंसर है that is ministry of minority affairs. Comment box में आप मुझे बताइए who is right now the minister of ministry of minority affair. Okay, चलिए लास्ट क्वेश्चन में आते हैं अपने, क्वेश्चन नंबर टेंथ, टिपिकल क्वेश्चन है। ओके, एक इंपॉर्टेंट सी दी है मैंने, बोहई सी। ओके, पूछा है ये कॉन्टर्मिनस है किसके साथ? कॉन्टर्मिनस मतलब होता है लगा हुआ। ओके, किसके साथ ये अटैच्ड है? ऑप्शन है आपके सामने ब्लैक सी, सेकंड है रेड सी, थर्ड है yellow sea and fourth is white sea. This could be a typical question, but its correct answer is sea, yellow sea. मैं आपको इसकी लोकेशन दिखा देता हूं। अगर आपने पैसिफिक ओशन देखी हुई है, है ना, india का, india का आपको मैप क्लियर है, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया का मैप क्लियर है, तो आपको येलो सी भी क्लियर होगी। Okay, that is the part. Bohai sea आपको याद रखना है, येलो सी का ही कॉन्टर्मिनस पार्ट है, मतलब उसी का कंटिन्यूअस पार्ट है। So this is important. Okay, तो इसका आंसर था sea, yellow sea. Okay, so we have done with the ten questions. I think जो मैंने आपसे questions पूछे हैं वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर उसके रिप्लाई करेंगे। Uh, इसका जो Cut off है वो है एट questions. देखिए अगर मैं कहीं भूल जाऊं Cut off बताना तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, मैं वहां पर भी Cut off मेंशन कर देता हूं। तो एट questions इसका Cut off है, एट या एट से ऊपर किसी के मार्क्स हैं तो they have clear this exam. Okay, so अगर आपको इनिशिएटिव अच्छा लग रहा हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। और जो मैंने आपको इनिशिएटिव बताया है रिलेटेड टू टॉपिक वाइज, तो वो हम जल्द ही लॉन्च करने वाले हैं। उसके वीडियोस बन रहे हैं actually, that's why we are not launching अभी, बट वो जल्दी एक दो दिन के अंदर ही लॉन्च हो जाएंगे। ओके, और उसका टाइमिंग क्या होना चाहिए ये इस पे मैं अभी डाउट में था, तो प्लीज़ आप मुझे आज कमेंट बॉक्स में बताइए कि उसकी टाइमिंग क्या होनी चाहिए, ठीक है, कि एट पी एम पे लाए या नाइन पी एम पे लाए या सिक्स पी एम पे लाए, तो जो भी आपको टाइमिंग सूटेबल लगता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, तो उस टाइम पे ही हम उस इनिशिएटिव को स्टार्ट करेंगे। So please tell the timing in the comment box. Thank you.